हलो दोस्तों कैसे हैं सब स्वागत है आप सभी का कॉमिक वाल चैनल पर चलिए दोस्तों शुरू करते हैं थ्रिल हॉरर सस्पेंज सीरीज की कॉमिक्स 12 घंटे का अगला भाग लॉक इट पूर्व कॉमिक्स 12 घंटे में अपने पड़ा की लाश के साथ कबर में दबाई गई कीमती वस्तों को चुहे ले उड़ते हैं यह नोखे चोड सारा मार लेकर एक पटे हाल वैक्ति लाल किष्णी के पास पहुंचाते हैं एक दिल यही दौलत मुझे दुनिया का सबसे बड़ा आदमी बनाईगी पीटर ब्रिगेंजा विक्टर और जीवन इन चारों दोस्तों को बूड़े लाल गृष्णी की बेटी संद्या से उस अद्वत रजाने का पता चलता है और पीटर यही वह साला करोड़ पती भिका करकर उसकी हप्तिया कर देते हैं कि तुम्हें दौलत नहीं मिलेगी मौत मिलेगी वाल कुलग के बारवी घंटे के समय वह दम तोड़ देती है उसकी लाज जिस कब्रिस्तान में दफनाई जाती है चुए वहां से कीमती बस्तों चराकर लाल किष्णी के पास पहुंचा देते हैं जिनने देखते ही वह पागल सा हो जाता है कब्रिस्तान पहुँचने पर उ खजाने को अकेले ही पाने की सोचते हैं ब्रगैंजा अगली रात खजाने की खोज में निकलता है और तब ही अब आगे क्या होता है प्रस्तित चितकता में पढ़ें उस साइं को देखते ही ब्रगैंजा के पसीने चूट गए कौन हो तुम मुझे नहीं पहचाना अरे लाल कृष्ण हूँ तुम है तू खजाना लेने आया न मैं तुझे खजाना दूगा लेकिन पहले तुझे बताना और संध्या को मारने वाले हाथ किसके हैं अगर बता दूर्व तुक्या तुम सच मच हाँ दूगा खजाना सच मच उसे जीवन पीटर ने मारा एं मैं है ना वह खाजाना जो तुम उपसे चछीनदा चाहते थे नै नहीं चीनना कौन कम बहर चाहता ता हम तो बगर अब तो या खाजाना तुमने खुद मुझे सौबब आया ना यह खाजाना यह सारा खाजाना मेरा है है ना स मिंदे थीक तब five ओ यह क्या ना कमी मिलेगा! ये क्या कर रहा हो लालकिष्नय? ये क्या पागलपन हैwhere लालकिष्नय से घषीकर एक तरफ ले जाने लगा का और ले जा रहा हो मुझे? तुझे टो खजाना चाहिए वह यहाँ नहीं है कुत्ते, दूसरे कशम है, वहीं ले जा रहा हूँ भूड़े ने उसे लंबी मेज़ पर पठक दिया जंजीरों से चकर दिया किया वै क्या कर रहे हो तुम छोड़ तो मुझे मुझे खसाना नहीं चाहिए ब्रेगेंजा चीक पड़ा नहीं लालकिष्ट ये क्या कर रहे हो उफ बंद कर दूए दर्वासा नहीं लालकिष्ट भ्यानक रूप से अठास करता चला जया कक्ष सिर्फ और सिर्फ चुओं की चीची और ब्रेगेंजा की भ्यानक चीखों से गून जुठा बचाओ आ कि दो घंटे तक वह घूनी खेल चलता रहा और जब थमा ब्रेगेंजा लाश में बदल चुका था उदर कब्रिस्तान के चौकीदार की लाश पुलिस के हाथ लग चुकी थी हम तो यहां लाश के अंधिम संसकार के लिए आये थे लेकिन यहां चौकीदार की लाश देखते ही हमने आपको सूचन भेज दी ऐसा लगता है जैसे मरने से पूर्व इसने हत्यारे के साथ संगश किया है लाटी के अगर भाग पर रखते के धबे लगें इनकी फॉरण से चार्च करानी होगी ब्रेगेंजा के बाद जीवन दौलत के मामले में मुझे किसी पर विश्वा अगर बूड़ा मेरे काम में रुकावड बना तो मैं इसे शूट कर दूगा इस रास्ते से मैं बूड़े की मुझें तक तो नहीं पर उसके निवास तक ज़रूर पहुंच जाऊंगा उफ बदबू और सडान से दिमाग फटा जा रहा है पर दौलत का मजा लेना है तो उस सांप की तरह रेंगता हूँ है वह आगे बढ़ा बूड़े ने अपने जासूस ना फैला रखे हूं मैं भी बेवकूफ हूं अगर बूड़े को हमारे बापस लोटने कर शक होता तो वह ऐसा करता और जरूर और जासूस वह घटर के पास ही क्यों छोड़ेगा शीडियां चड़कर वह ऊपर गैलरी में बंद कमरे के पास रुका इस कमरे पर ताला लगा है यहीं से अपना यहीं से अपनी शुरुवात करता हूं अंदर कोई आहट ना सुनाई दे शुक्र है साइलेंसर भी साथ लेता आया था अब यह ताला असानी से तूटेगा सौ की रफतार से धादाते हुए दिल के साथ उस अंधेरे कमरे में कदम रख दी जा उसने बूड़े ने खसाना जरूर ऐसी जगह पर छिपा रखा होगा जहां कोई आसानी से पहुंशना पाए कुछी देर में उसकी आंके अंधेरे में देखने की अब्दास्त होगी कमाल है कमरा बिल्कुल खाली है केवल एक कुर्सी और छहत पर लटकता है जूमर पैंसिल टॉर्च पर रॉशन कर ली उसने इस कमरे में रोशनी का एक जर्रा भी बाहर नहीं निकल सकता टॉर्च ओन कर लेने में नुकसान नहीं है अचानक उस देखता हुआ है चौंक पड़ा करो इसका अने फर्ष लकडी का है घुट्णों के बल बेढ गया है इस उसका मतलम नीचे ठोकला हो सकता है यह तैखंना कमर में फसा एक अफर्षण बाहर निकाला थक्तर हटाने में ये काम आये अब देखता हों हो रेका है हर्ष की एक दराय पर रहक कर थोड़ी दौड़ थोड़ा दवाब डाला उसने इस काम में पसी ने छूट कर उसके टांगे थर-thर कापने लगी तकता उखाड कर एक तरह रखने के बाद उसने नीचे जहागा उफ ये कोई तेहकाना ही लग रहा है कहीं में खजाने तक तो नहीं पहुंच गया खजाने की कलपना मात्रही उसके समूचे जिसमें चीटियां सी रेखने लगी ये क्या है ठीक इसी बल उसके मुझ से एक बेयत डरावनी चीखोबल पड़ी न न न नहीं टौर छांस से चूट कर न जाने कहां गिरी कमरे में छा गया खुप अंधेरा उठकर दरवाजी की दरब भागना ही चाहता था कि तब ही जैसे कदम फार्ष पर चिपक गए आवाजे जैसे अंधे कूए से आई थी तहशत के मारे रोंगटे खड़े होगा जीवन के अभी को सोच भी नहीं पाया था कि पुनहा ऐसे उचला मारू लकडी का तकतांगारों में बदल गया हो उफ इसी चण भड़ाक की आवाज करता तरवाजा तूटकर भीतरा पड़ा चीख पड़ा जीवन हलक पार कर कौन है पहचानो इसे लॉकेट संध्या तत्तम एक शांदार हजी पूरे कक्ष में फैल गई मैंने कहा था ना कि तुम्हें ख़जाना नहीं मिलेगा मौत मिलेगी नहीं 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 तुम मुझे नहीं मार सकती मैं तुम्हें मार डालूँगा हाँ हाँ मैं तुम्हें मार डालूँगा हाँ हाँ मैं मरना नहीं चाहता, मैं मरना नहीं चाहता, बचाओ, बचाओ, आई, आई, और लालकिष्णी जीवन की लाश देखकर भेंकर अटास करता हब बड़ा उठा, अपने खसाने से एक भी सिकत नहीं ले जाने दूगा, तु जो रहस जान गया था कुते, उसे जान लेने के प्रामकर अपने दोस्त के पास, हाहा, अगली रात, पंपं, पंपं, क्या बात है विक्टर, सालह कोई सड़क के भी चल रहा है, चला दे, हिं, गारे साले पे और फिर उठा कर सड़क के किनारे पठकते उसको, मुझे लगता है कम्मकत पीए हुए या फिर भेहरा है, ए कार का होड नहीं सुनता क्या दूसरे ही पल्मा नो भिजली सी समगी साय ओ उफ साया अंधा दुन तलबार चलाने लगा चारो में खलवली मच गई कि साया विक्टर पर जप्टा भापरे यह तो मारी डालेगा जल्दी से कार के नीचे छप जाओं कुत्ते मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा उफ वह मेरी जान लेना चाहता है विक्टर धंब से नीचे गिरा ठीक इसी पल तरवार उसकी गरदन की तरब जप्टी नहीं इस लेकिन इस से पूर्व की तलवार विक्टर की गरदन धर से जुदा कर देती रुख जा शिंडे इस हरामजादे का गलम मैं काटूंगा विक्टर ने जपट कर साई की नकाब नौश डाली तो तुम तू मेरी बेटी के हत्यारों में से एक है ना कुत्ते ब्रेगेंस और जीवन की तरह तेरी लाज भी वहीं सड़वाऊंगा मैं क्या तो तू ने उन द बेटी हमारे हाँ तो शहीद हो गई थी यह उसका बदला लेना चाहता है लेकिन अब मौका है दोस्तों अगर तुम रातो रात करोड़ पती बनना चाहते हो तो इससे इसके गुप्त खजाने का पता पूछो खजाना हां दोस्तों बड़सों से बुड़्ड़ खुद फट खजाना ढूंड लेंगे जल्दीकर विक्टर अगर कोई आ गया तो हाँ यह क्या इसे क्या हुआ हाँ बारा घंटे याद हैं तो उसके कमीने पहचान इस लॉकिट को बारवे घंटे पर ही उसकी सांसे तूड़ गई थी जिसके गले में यह था संध्या नहीं शिंडे बाबुल के छक्के छूट गए दूसरे इपल भाग शिंडे वरना यह आत्मा हमें माढ डालेगी नहीं शिंडे रुख जाओ बाबुल मुझे मुसीवत में छोड़कर मत जाओ बापरे यह बुड़ा तो खतरनाक हो गया विक्टर ने कांपते हाथों से तलवार घंटी साह नहीं देशात का मारा चीक पड़ाव है मुझे माफ कर दो संध्या मुझे मत मारो नहीं छोड़ दो मुझे जाने दो मुझे खाच आँ साहे के गायब होती कार के नीचे शोर मचाता हुए निकल आया तो उनका चौथा साथी खून खून भूद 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 पीटर लिस्ट का सारा सामान आ चुका है आज रात मुझे खाजाना पराप्त करने से कोई नहीं रोक सके सकता फिर उसी रात आज अपने रास्ते के हर रुकावट पार करने का सामान मेरे पास है उस लाल किष्णी की आज मौत आ गई है मेरे हाँ तो पीटर के बूट की एक जबर्दस ठोकर ने पुराने जरजर दरवाजे के चीथर लोड़ा दिये कमरा बिलकुल खाली था बूड़ा यहां नहीं है लेकिन कमरा उससे में खाली नहीं रहा जब पीटर के हां सिलेंडर से जड़े पाइप पर कस गए चुहे उस बूड़े के रक्षक चुहे भ्यानक ढंग से चिचिया चे पीटर की तरफ लबके आओ शैतानों आओ आओ से बचने का मास्क नहीं है हाँ हाँ लगता है सारी चुहे खतम हो मैं लेकिन अरे यह क्या यहां से तो शाहिद कोई रास्ता है पीटर उससे सांसे अंदर सरग गया उस दिन हम इस कमरे में तक तो आये थी लेकिन यहां से आगे रास्ता है यह नहीं जान सके थे ओ आगे यहां आगया मैं क्या है यह और मास्क लाइट में वे खौफनाग दिर्श्य देखते ही पीटर के कंठ से ना चाहते भी चीख निकली गई उफ नहीं तलाशों को पहचानते ही वह और भी जोड से उचला वह विक्टर और यह ब्रगेंजा जीवन भी है भगवान यह तीनों न पहचान इसे यह मेरा है पीटर मुझे तुमने भी चाकू मारा था संध्या लेकिन हां मैं संध्याओं कुत्ते तुम शैतानों से बढ़ा लेने के लिए मुझे अपने बाबा के जिस्म का सारा लिना पड़ रहा है अब मेरा अंतिम्स शिकार तुम ही बच्चे हो हाहा आज मेरा बदला पूरा हो जाएगा नहीं मैं तुझे खत्म कर दूंगा टायन तेरे बाबा के चिस्म के तुक्ड़े कर दूंगा मैं इसी पल्विक्टर की लाश हवा में लहरा आई और ऑ पीटर ने आरी विक्टर की लाश पर चला दी हाहाहा इसी पल जीवन की कदम पर चुपक गए जीवन की लाश कहार पीटर का सीना फाल कर भीतर गुज गया और पीटर लाश में बदल गया तू भी मारा गया मेरे खजाने के सारे दीवाने मारे गए लाल किशने की सटने के से अंदाज से चलता हुआ एक कक्ष में पहुचा लाल किशने ने फरसे से कुछ तक्ते उखाड लिया फिर चिल लाया बतरीनाथ उठ बतरीनाथ देख करोनों की तौलत इखटी कर लिया हमने लाल किशने उसकी हट्कनिया खोल डाली और आज मैं तुझे अपने खजाने के दर्शन कराऊंगा बतरीनाथ इसी दिन के लिए मैंने तुझे आस तक बंदी बना रखा था फिर देख ले लालच के कीडे आज इस दौलत को पाने के लिए चार आदमी मौत के घाट उतर पहले मेरी जितनी डॉलर्ट खटी करो फिर आनव मेरी बेटी का हाथ मांगने लेकिन सर मैं रिचा से भियत प्यार करता हूं उसके बिना मैं पागल तो मैं ऐसे नहीं जाओगे भीरू बहाद और इसे धक्के देकर बाहर निकाल दो नहीं सर ऐसा मत कीजिए मैं रिचा की ब देकर वचल वसी ओ रिचा ये सब क्या हो गया सेट बदरीनाथ ये सब तेरी वज़े से हुगा हाँ सिर्फ तेरी वज़े से हाँ हाँ कुत्ते मैं तुझे नहीं चोड़ूँगा मैं अमीर बनूँगा दौला तिकटी करूँगा लेकिन तुझे भी चैन से आराम नहीं चै पागल सा हो गया फिर एक दिन उसी पागल पर में मैंने तेरा अपनार कर तुझे हमेशा गले बंदी बना दिया फिर एक दिन मैंने तुम्हारी ज़बान काड़कर तुम्हारी आवैस हमेशा गले शांत कर दी ताकि मेरी बड़ी होती बेटी तुम्हारे रह से ना जान सके कमीने तूने मुझे मरवाना चा लेकिन मैं तुझे मरने भी नहीं दूँगा ये सब कहता हुआ नफरत से चीख पड़ा लाल कृष्णी लेकिन घबरा मत आज मैंने तुझे हमेशे अगली आज़ात कर दिया क्योंकि संध्या के बाद मेरा अब इस दुनिया में कोई नहीं रह गया है मैं अब जिन्दा नहीं रहना चाता इसी पल इंस्पेक्टर सहीद कई पुलिस वालों ने कोहां प्रवीश किया यही है वो शैतान ठैरो लेकिन तब तक बहुत देर ऊचुकी थी और अब केबल वेक कारवाई बाकी रह गई थी जो पुलिस को करनी थी चलिए दोस्तों वीडियो को यहीं समाब करते हैं और मिलते हैं थ्रिल होरर सस्पेंस की किसी अगली कॉमिक्स में तब तक के लिए धन्यवाद